दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके इस अपने YouTube channel Raza interior में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूं एक Modular kitchen का डिज़ाइन, पूरा किचन टूर आपको जो है वो कराने वाला हूं। इस किचन को हमारे तैयार किया है हमारे इंतज़ार भाई ने और इस किचन का पूरा टूर आपको कराऊंगा, पूरी फिनिशिंग वगैरह पूरी आपको दिखाऊंगा और किस किस तरीके से पूरी किचन को तैयार किया गया है वो सब कुछ आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा लीजिए आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए दोस्तों without wasting any time video शुरू कर लेते हैं।
तो दोस्तों राइट हैंड साइड से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर अब देखिए एक राइट हैंड साइड में एक बॉक्स दिया है, हिंजेस लगाए गए हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन्हें डड्डू कब्जा भी बोलते हैं, एल बिहारी कब्जा या डड्डू कब्जा भी बोलते हैं। जो बंद करने के बाद जब हम बंद करते हैं तो बहुत आराम से जो पूरा डोर है वो बंद होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए सिंक का एरिया हमारा आ जाता है और जो वेस्टेज एरिया है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं और जो डस्टबिन के लिए जगह भी जो है वो पूरी दी गई है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ड्रॉर जो हमने दोस्तों बनाई है, ये innotech में हमने पूरी ड्रॉर जो है वो बनाई है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों ये जो ड्रॉर आप देख रहे हैं ये हमारी दोस्तों 10-10 इंच की दोनों ड्रॉर हमने यहाँ पर बनाई है, आप देख सकते हैं। फुली innotech यहाँ पर यूज़ जो किया गया है और जो सनमाइका वगैरह है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ग्लॉसी टाइप सनमाइका जो है वो यूज़ की गई है फुल ग्लॉस में। और दो कलर कॉम्बिनेशन हमने यहाँ पर लिए हैं, एक वाइट है हमारा, दूसरा ग्रे कलर है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा इस किचन को लुक जो है वो दे रहा है। ये कटलरी यहाँ पर हमने बनाई है, कटलरी के लिए जगह जो है वो दी है। उसके बाद यहाँ पर एक छः इंच का बास्केट आ जाती है innotech में, तो वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। अंदर की सनमाइका आप देख सकते हैं। अभी थोड़ी फिनिशिंग इसमें जो है वो दोस्तों बाकी रह जाती है, तो थोड़ा थोड़ा कहीं पर काम रह जाता है, वो भी पूरा होना अभी बाकी है। बाकी मैं पूरा किचन का फुल टूर आपको जो है वो करा रहा हूँ, आप देखते रहिए। और ये दो बास्केट यहाँ पर दोस्तों जो है दी गई हैं चौदह चौदह इंच की, तो इनमें आप कोई अपने बड़े बर्तन जो है वो रख सकते हैं। और ये मैं आपको बता दूं दोस्तों, जितनी भी ड्रॉर्स दी गई हैं वो कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है वो दी गई हैं, कहीं पर भी हमने अपनी तरफ से कोई भी एडजस्टेबल जो है वो नहीं किया है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें, क्योंकि हम बाद में हमारे भाई बहुत सारे कमेंट्स जो है वो इस चीज़ के आते हैं कि आपने ये इस चीज़ के लिए जगह नहीं दी, इस चीज़ के लिए जगह नहीं दी। तो वो भाई देखिए, क्योंकि रिक्वायरमेंट के हिसाब से जगह जो है दी गई है। यहाँ पर लास्ट में हमारा एक कॉर्नर आ जाता है, जो कि यहाँ पर आप अपना कोई भी सिलेंडर वगैरह जो है वो रख सकते हैं। सिलेंडर के लिए जगह जगह जो है वो दी गई है, तो काफ़ी जगह सिलेंडर के लिए जो है वो बची हुई है। और इसमें आप अपना कोई भी एक आटे की टंकी वगैरह जो है वो रख सकते हैं। बाकी नीचे का पूरा लुक आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त जो है वो लग रहा है। और इसके बाद मैं आपको पूरा ऊपर का जो है वो पूरा दिखा देता हूँ, बॉक्सेस किस तरीके से जो है वो बनाए गए हैं। ये पहले आप नीचे का जो सिस्टम पूरा देख लीजिए। ऊपर आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे दो यहाँ पर बॉक्सेस बनाए गए हैं, बीच में एक हमने सेल्फ जो है वो दी है। और सभी में जितने भी डोर यहाँ पर दिए गए हैं सभी में डड्डू कब्जे का इस्तेमाल जो है वो किया गया है।
ये आप देख सकते हैं। आगे आप देखिए वर्क का दोस्तों फिनिशिंग पूरी आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त तरीके से पूरा वर्क जो है वो किया गया है। और दोस्तों अगर आपको हमारा वर्क पसंद आता है तो आप वर्क जो है वो करा सकते हैं। दिल्ली, गाज़ियाबाद, नोएडा, गुड़गांव, पंजाब, चंडीगढ़ में आप वर्क जो है वो करा सकते हैं। चंडीगढ़ या पंजाब में दोस्तों आप कहीं से भी हैं तो आप वर्क जो है वो करा सकते हैं। फुल्ली Modular kitchen भी आप बनवा सकते हैं और जिस टाइप की भी किचन आप चाहते हैं वैसे आप जो है वो बनवा सकते हैं अपने एरिया के हिसाब से, तो वो आप नीचे कमेंट करके जो है वो बता सकते हैं। ये आप बॉक्सेस दोस्तों देख सकते हैं अपने हिसाब से आप इतने बड़े बॉक्सेस जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ तो इतने बड़े बड़े खाने जो है वो बनवा सकते हैं। आगे यहाँ पर आप देखिए जैसे हमने लेफ्ट हैंड साइड पर मैंने दो खाने जो हम आपको दिखाए थे तो सेम वैसे ही हमने यहाँ पर दिए हैं और इनमें भी आप अपने जो बॉक्सेस हैं मिर्च मसालों के वो आप यहाँ पर जो है वो रख सकते हैं। चिमनी आप सबसे पहले मैं आपको चिमनी का जो है वो दिखा देता हूँ। ये ये अलग होती है दोस्तों, चिमनी कॉस्ट वगैरह जो है वो अलग होती है। कॉस्ट क्या वो आपकी अपनी मर्ज़ी होती है, चाहे आप खुद से लाएँ या मंगाएँ आप इसको, तो चिमनी जो है वो आपकी बिल्कुल अलग होगी। जो Modular kitchen के प्राइस वगैरह जो आपको बताए जाएंगे। तो ये चिमनी के लिए भी हमने दोस्तों देखिए पूरा कितना तरीके अच्छे तरीके से इसको कवर किया है। और यहाँ पर आ जाती हैं दोस्तों आपकी दो स्टील की बास्केट। यहाँ पर जो आप अपने गीले बर्तन होते हैं तो वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये हमारी पूरी किचन जो है वो अभी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। और दोस्तों प्राइस के बारे में जानने के लिए इस वीडियो के नीचे कमेंट में अपना जो है वो जितना एरिया आपका है तो उसका साइज़ लिखें और आपको जो है वो प्राइस के बारे में बता दिया जाएगा। या आप किस मटेरियल में जो है वो किचन बनवाना चाहते हैं, क्योंकि किचन के भी बहुत सारे प्रकार जो है वो होते हैं, जैसे कि H D M R board में होती है या aluminium वगैरह की या वुडन में आप किचन बनवाना चाहते हैं या किस तरीके से आप जो है वो वर्क कराना चाहते हैं तो वो आप जो है वो बता सकते हैं। तो उसके हिसाब से ही आपको प्राइस का जो है वो बता दिया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं वर्क कराने के लिए दिल्ली, गाज़ियाबाद, नोएडा, गुड़गांव, पंजाब, चंडीगढ़। और दोस्तों हमारे Instagram अकाउंट को भी ज़रूर फॉलो।